Hello दोस्तों, तो अब घर जाने का टाइम आ गया है, दुर्गा पूजा आने वाला है, तो अब चले हम लोग घर। तो अब इस गाड़ी को तो यहीं रखना है, राइट? तो कुछ तो इसके लिए कुछ करना पड़ेगा, राइट? लाइक चूहे से बचाना, क्योंकि गाड़ी अब बहुत दिन खड़ा रहेगा। ओके, सो चूहे अंदर ना आए उससे बचाना होगा, गाड़ी का बैटरी डिस्चार्ज ना हो जाए घर के आने के बाद, उससे भी बचाना है, ठीक है। तो ये कुछ टिप्स है और चूहे के लिए कुछ इंस्टॉलेशन है। ओके, इस वीडियो में मैं वही दिखाने वाला हूँ कि चूहे अंदर ना आए उससे कैसे बचा जाए, ठीक है। तो कुछ कुछ है जो कि मैं इस गाड़ी में लगाऊंगा अभी, क्योंकि हाँ मुझे उसको चूहे से बचाना है तो वो मुझे लगाना ही पड़ेगा, ठीक है। तो आ, आप लोग देखेंगे होंगे इधर एसी वेंट्स होता है, राइट, यहाँ पर ग्लोव बॉक्स के पास। सो जहाँ पे हम लोग फिल्टर लगाते हैं, एसी फिल्टर। सो वहाँ पे आ, <clears throat> वो एक पैसेज होता है जहाँ से चूहा आता है अंदर। वो मैं आगे दिखाऊंगा इस वीडियो में कि वो कहाँ पर है और वहाँ पे क्या कर सकते हैं जिससे चूहे ना आए, ठीक है। तो उसके लिए आपको वीडियो पूरा देखना होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ इस पैसेज में दो चीज़ करने वाला हूँ ताकि चूहा अंदर ना आए और कुछ नुकसान ना करे। मेनली अंदर ही बहुत सारा वायर्स आपका अंदर ही रहता है, इम्पोर्टेंट वायर, अगर वो कट जाए उसको ढूंढना बहुत मुश्किल है। तो मैं कोशिश करूँगा कि ये आपको वीडियो में पूरा समझा दूँ वो चीज़। तो चलिए तो फिर वीडियो देखते हैं, ठीक है। <clears throat> Installation video है ये, और मैं आपको बीच बीच में कुछ कुछ बताऊंगा कि कहाँ से चूहा आता है और उसको कैसे आप बचा सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो स्किप मत कीजिएगा, ये पूरा एक लाइन से देखिए और अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट कीजिए अगर कोई दिक्कत है तो। चलिए फिर वीडियो देखते हैं पूरा। ओके, सो रैट मेस को इंस्टॉल करने के लिए मुझे ये दोनों वाइपर खोलना पड़ेगा पहले। सो, ये यहाँ से इसको खींचिए, ये एक्चुअली ये ख़राब हो चुका है तो मैं इसको चेंज कर दूंगा बाद में, और इसका भी खुलेगा। ओके, तो ये है आपका पंद्रह नंबर। तो पंद्रह नंबर का टूल देखता हूँ।
तेरह, ट्राई करता हूँ खोलने का, चौदह भी लग जाएगा। फोर्टीन नंबर से खोल रहा हूँ इसको। सो सो ये खुल गया। ओके, सो इसको बस ध्यान रखना है कि कौन कहाँ पर है, ठीक है, ताकि आप जब इसको लगाएं तो गड़बड़ ना हो। मैं इसको निकालता हूँ, फिर आगे कंटिन्यू करता हूँ। ओके, सो ये दोनों वाइपर खुल गया। सो इसमें थोड़ा सा रस्ट है, तो इसको याद से डब्ल्यू डी फोर्टी अगर आप में आपके गाड़ी में है तो डब्ल्यू डी फोर्टी ज़रूर लगाएं, ठीक है। सो मैं जब इसको लगाऊंगा तो डब्ल्यू डी फोर्टी इसमें लगा दूंगा। चलिए अब इसको ये चीज़ मुझे निकालना है because इसी के अंदर वो वेंटिलेशन है इसका, तो मैं इसको खोलता हूँ। ओके, सो ये जैसा कि मैंने दिखाया था ये खुल गया है वाइपर, तो मुझे अब ये निकालना है इसका, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इस टाइप का बहुत सारा ओ, है टोटल I guess एक एक यहाँ पे है, दो, तीन, चार, पाँच और एक उस साइड होगा छः। तो ये मैं छः निकालता हूँ, ठीक है। इसको निकालना बहुत टफ नहीं है, तो मैं एक, एक दिखाता हूँ आपको। तो इसको हल्का सा ऊपर करना है, ठीक है, और ये आ जाएगा।
ठीक है, ये निकालते हुए अगर टूट भी जाए तो मारुति शोरूम में आपको ये मिल जाएगा, तो उसके लिए टेंशन नहीं है। ठीक है, मैं सारा निकालता हूँ, उसके बाद फिर मैं इसको निकालता हूँ। ठीक है, ओके। सो मैंने सारा ऑलमोस्ट सिक्स और इसका क्लिप जो है लॉक वो मैं निकाल लिया हूँ, और अब इसको इसको निकालना है। सो ये ध्यान रखें कि टूटना नहीं चाहिए, अदरवाइज़ फिर महंगा पड़ जाएगा आपको। ठीक है, देख लीजिए कहाँ लॉक है। सो उस चीज़ को हम भी ध्यान में रख रहे हैं। ठीक है, एक यहाँ पे रहता है, मेरा अल्टो वाले में था, तो इसको पहले सेपरेट कर लेते हैं इसको। ठीक है, इसको पहले हम सेपरेट कर रहे हैं, तब ये आराम से निकल जाना चाहिए। ठीक है, तो इसका लॉक था यहाँ ये, तो ये लॉक मैंने निकाल लिया पहले, ठीक है, वहाँ से, ताकि ये अब आराम से इजी से निकल जाएगा। ठीक है, ठीक वैसा ही उधर करूँगा, ये ऐसा ही सेम है यहाँ पे ये वाला। ठीक है, तो इसको पहले यहाँ से लॉक, एक ऊपर होगा और इसको अब खींच लीजिए, ये निकल गया। ठीक है, दो हो गया, अब ये आराम से निकल जाएगा। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये यहाँ पे रहता है। ठीक है, और हाँ, इसके नीचे पाइप भी है, ये इसका पाइप है, तो इस चीज़ ध्यान में रखना है और ज़्यादा ज़ोर से नहीं खींचना है, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगा। और इसको मैं निकाल लेता हूँ, ये रबर जो है यहाँ पे रबर दिख रहा है ना, ये इसको निकाल लीजिए ताकि ये हाफ में सेपरेट हो जाए। देखिए यहाँ पे सेपरेट होने का है। सो इसको मैं निकाल रहा हूँ।
निकल गया। और यहाँ पे देखिए ये पाइप है इसका, वो उधर से आ रहा है वहाँ पे, और इसको फिर निकालना है। सो इसको अपने तरफ ही खींचिएगा क्योंकि ऊपर में लॉक रहता है। और इसे इधर से निकालना है, इधर से भी निकल गया। मैं इसको निकालता हूँ फिर बताता हूँ, ठीक है, क्योंकि एक हाथ से हो नहीं रहा है। और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि टूटे नहीं, टूटेगा तो अच्छा खासा खर्चा लग जाएगा। तो ध्यान से खोलिए सब कुछ, धीरे धीरे, कोई हड़बड़ी नहीं है इसको खोलने के लिए। ओके, सो ये पाइप देख रहे हैं ना, ये उसका वाइपर का पाइप है। सो यहाँ से वो अलग होता है और एक वहाँ से भी होता है, ठीक है। तो इस तरह से आप अलग भी कर सकते हैं।
ये तो सेपरेट हो गया, यहाँ पे ये सेपरेट हो गया है और अंदर काफ़ी गंदा है, देखिए उधर। और मुझे थोड़ा सा क्लीनिंग भी करना पड़ेगा यहाँ पर, ताकि ये पहली बार खुला है तो अच्छे से क्लीन कर दूँ, जैसे मैं हमेशा हर वीडियो में करता हूँ। तो इसे क्लीन करूँगा। और इसका जो नोज़ल्स है, ये वाला नोज़ल्स, तो इसको भी मैं क्लीन करूँगा, ठीक है। चलिए फिर उधर देखते हैं। देख रहा हूँ कोई लॉक वॉक टूटा तो नहीं, टूटेगा तो फिर फेविक्विक से साट दूंगा उसको। तो ये भी अलग हो गया है यहाँ से। ये पाइप आपको हर जगह पे ये दिखेगा, कहीं पे जॉइंट, ठीक है। तो जहाँ जहाँ जॉइंट है आप उसको निकाल सकते हैं ताकि ये अलग हो जाए।
ओके, सो ये मेरा पूरा ओपन हो गया है। ये आपका वाइपर का मोटर है यहाँ पर, ठीक है। जब भी आप, मैं इसको जब क्लो क्लोज करूँगा तो यहाँ पे डब्ल्यू डी फोर्टी डाल दूंगा ताकि ये थोड़ा सा स्मूथ हो जाए, ठीक है। और इसको क्लीन ज़रूर करूँगा, वाटर से भी मैं क्लीन क्लीन करूँगा इसको, ठीक है। और आपको जो मैं जगह दिखाने वाला हूँ वो देखिए, वो आपको दिख रहा है वहाँ पे, ये है आपका वेंटिलेशन का, जो एसी का वेंट है वो यहीं पे आके ख़त्म होता है। तो ये बहुत बड़ा है एक्चुअली, पता नहीं ये क्यों छोड़ा गया है, इसको कवर भी किया जा सकता था। ये पूरा है, ये पूरा अंदर जाता है इधर, तो यही रास्ता है जहाँ से चूहा लोग अंदर आता है, ठीक है। और कहीं नहीं है इसका, और इसका कहीं भी नहीं है, यही एक रास्ता है जहाँ से चूहा लोग को अंदर आने का मिल जाता है। तो ये सब जो रास्ता दिख रहा है यहाँ पे, यहाँ से ऊपर आएगा, ठीक है, उधर भी है सेम, वहाँ पे होल है एक, तो इधर से सब ऊपर आता है और फिर उसको अंदर जाने का रास्ता मिल जाता है। तो मैं अब इसी को इसको मैं क्लोज कर दूंगा, ठीक है। ये इतना बड़ा है यहाँ पे, ये देखिए यहाँ से इसको मैं क्लोज कर दूंगा। हाँ, क्लोज करने के लिए क्लोज करने के लिए इसके लिए मैं एक इस, जाली लाया हूँ, ठीक है। वो जाली मैं आपको जो अभी दिखाता हूँ थोड़ी देर में। तो पहले मैं इसको पूछूंगा, ठीक है, और आपको वो जाली दिखा दूँ। वो जा, जाली आपको मार्केट में मिल सक सकता है, आप कोई भी जाली यूज़ कर सकते हैं, बट मैं इसके लिए ऐसा जाली लाया हूँ जो कि चूहा ना काट सके। आ, आप देखे होंगे कि आ, जो चूहे पकड़ने के जो नेट आते हैं जाली, ठीक है, उसमें इसी टाइप का कुछ रहता है और इसको ये चूहा नहीं काट पाता, ठीक है। तो ये है वो जाली, ये जाली मैं लगाऊँ, ये काफ़ी बार इसको मैं कटिंग करूँगा। तो ये मैं कहाँ से लाया, आपको आ, अभी स्क्रीन पे एक इमेज दिखेगा, ठीक है। ये ये मैं वहाँ से इसको निकाला हूँ। वो आपको जो भी आपको इस इमेज दिखा भी, ठीक है, ये आपको आ, कहीं भी वर्कशॉप में जहाँ पे ट्रक बनता है, ठीक है, जहाँ पे ट्रक वगैरह बनता है, वो आपको कहीं भी वर्कशॉप में उनको बोलिएगा कि मुझे ट्रक का एयर फिल्टर चाहिए, बड़े वाले ट्रक का एयर फिल्टर।
ठीक है, वो आपको ये वाला ये वाला आपको फिल्टर देंगे। यूज़ किया हुआ रहता है तो हंड्रेड टू हंड्रेड में, मुझे टू हंड्रेड लगा था, या फ्री में भी दे देंगे, कोई अच्छे होंगे तो उसका यूज़ नहीं रहता, वो एक्चुअली वो डस्टबिन में ही जाएगा, मतलब वो वेस्ट ही हो जाता है उन लोग के लिए, तो उनसे वो मांग लीजिए, ठीक है। और उसको नि, बहुत केयरफुली निकालिएगा, because मेरा हाथ कट चुका था इससे, उसको निकालते वक्त। सो आप बहुत ध्यान से निकालिएगा, ठीक है। कटिंग कर दीजिए, सबसे बेस्ट है, कट करके निकाल लीजिए, तो आपको ये इतना इतना जाली मिलेगा और भी मिलेगा अंदर, ठीक है। तो मैं इसी को लगाऊंगा अब वहाँ आगे। तो पहले मैं उसको साफ़ करूँगा क्लीन करके, और उसके बाद फिर मैं इस जाली को लगाऊंगा। तो पहले मैं क्लीन कर लूँ उसको, तो आपको दिखा दूँ, बहुत सारा डस्ट है अंदर। क्लीन करने का पर्पस है ताकि वो सट जाए। मुझे इसको चिपकाना है, यहाँ पे मैं कोई भी होल नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, because ये खुद का गाड़ी है, तो मैं इसमें कोई होल नहीं करना चाहता, इसको मैं चिपकाऊंगा। तो चिपकाने के लिए डस्ट सारा क्लीन होना चाहिए, तो ही वो अच्छे से चिपकेगा, अदरवाइज़ वो फिर से निकल जाएगा। तो सेम मैं कर रहा हूँ, पहले इसको क्लीन करूँगा, बहुत सारा गंदा है यहाँ पर, तो इसको मैं क्लीन कर लूँ, क्योंकि ये बार बार तो खुलने वाला है नहीं। और जब क्लीन हो जाएगा तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ओके ओके सो मैं इसको कर दिया हूँ क्लीन, और इसको थोड़ा सूखने दूंगा। तब तक मैं जितने भी मूवेबल्स ऑब्जेक्ट हैं, जो मूवेबल पार्ट हैं, उसमें मैं डब्ल्यू डी फोर्टी मारूंगा और इसको अभी सूखने दूंगा। जितना हो सका उतना मैं क्लीन कर दिया इसको, बाकी तो सारा जमा हुआ है। तो क्लीन जरूर कीजिएगा, नहीं तो फिर सटेगा नहीं, ठीक है। और कर लीजिए। और फिर यही है, इतना ही जगह है जहाँ से चूहा अंदर जाता है, ठीक है। तो इसी को मैं अब इसको करूँगा क्लोज जाली में। तो ये देख लीजिए।
పదిహేను నిమిషాలు రెండు ఉన్నాయి రెండు రెండు ఉన్నాయి.
Okay, सो वहाँ पे मैंने कर दिया स्प्रे। और मेरा एशियन पेंट वाला जो मैंने आपको पिछले वाले वीडियो में दिखाया था, जो एशियन पेंट का था, डब्ल्यू डी फोर्टी टाइप का ही है, बट उतना डब्ल्यू डी फोर्टी जैसा नहीं है एक्चुअली। सो मैं उसको लगा दिया हूँ। और तो बस अब इसको करूँगा इंस्टॉल उस साइड। ओके, सो मैं इस जाली को लगाने जा रहा हूँ। इस पर देखें कितना यूज़ होगा और उतना ही लगाना है, ठीक है। तो मैं नाप लूँ इसको, उसके बाद फिर काटता हूँ। तो देखिए, तो तो अपना ही गाड़ी है, ज़्यादा कंजूसी नहीं करना है, ठीक है। <laughs> तो जितना हो सके उतना काटें, जितना आप लगा सकते हैं तो उतना अच्छा रहेगा। इसको क्योंकि साटना है, इसको होल्ड मैं नहीं कर रहा हूँ उसमें, तो इसको मैं साटूंगा। तो जितना हो सके उतना एक्स्ट्रा लूँगा रहा लूँगा ताकि सब कुछ अच्छे से रहे, ठीक है। तो मैं यहाँ से इसको करूँगा, काटूंगा ये वाला पिन।
లేకపోతే వెయ్యాలి, డెబ్బై పంపించాలి.
सो, इसको कट करने के लिए मैं इसका यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास फ़िलहाल यही है। सो, इसको मैं यहाँ से लंबा ऐसे कट करूँगा, ठीक है। और इसको ओके सो ये हो गया है कट, इसको कटिंग कर लिया हूँ। अब इसको मैं थोड़ा सीधा करूँ ताकि आ, मुझे लेंथ में तो हो गया है, अब ब्रेथ में इसको देखना है एक बार, तो उसको भी नाप लेता हूँ और उस हिसाब से इसको फोल्ड कर दूंगा, काटूंगा नहीं इस बार, फोल्ड कर दूंगा, ठीक है। ये अंदर ऐसा स्पेस बना हुआ है ना कि इसको आपको खुद से जुगाड़ करना पड़ेगा, इसमें कुछ मुड़ेगा, लाइक थोड़ा सा डिफरेंट है, बट है कोई नहीं, इसको करना तो है। तो ये इसको मैं एक जगह से फोल्ड करूँगा पहले, तो इसमें चार चार से फोल्ड करना है। मैं इसको अच्छे से फोल्ड। ओके सो अभी मैं इसको आ, करता हूँ इसको एडजस्ट उसके हिसाब से, क्योंकि वो थोड़ा सा ऊपर नीचे है, ठीक है, उसी हिसाब से मुझे इसको इसको एडजस्ट करना होगा। और वैसे ही कटिंग करके फिर मैं जब इसको पूरा कटिंग कर लूँगा उसके बाद मैं आपको फिर वीडियो दिखाता हूँ। ओके सो ये कुछ इस टाइप से लगेगा, ठीक है। ये थोड़ा सा आ, आगे सामने उठा हुआ है, तो मैं इसको ऐसा बनाया हूँ और जिससे यहाँ पर ये एक तरह का गैप हो जाए, ठीक है। मतलब आ, ये जैसा शेप में है वैसे ही शेप में रहेगा, ठीक है, क्योंकि ये इस टाइप से उठा हुआ। और इसको मैं इसके नीचे फोल्ड करने की कोशिश करूँगा ताकि ये लॉक हो जाए, और इसके बाद फिर मैं इसे साट दूंगा, ठीक है। चलिए मैं इसको करता हूँ, उसके फिर आपको दिखाता हूँ। ओके सो जाली ऑलमोस्ट लग गया है, अब इसको सिर्फ सुखाना है। मैं इसको इसके शेप में लाना है, बाहर से कुछ नहीं घुसेगा। तो इसको करना है चिपकाना है, ठीक है। तो अब इसको मैं चिपकाता हूँ इधर पे, ये हो गया है। ओके, चिपकाने के लिए मैं इसका यूज़ कर रहा हूँ एमसेल का clear R T V silicone sealant, ठीक है। आ, ये आपको कोई भी हार्डवेयर दुकान में मिल जाएगा, और अगर इस कंपनी का ना मिले तो किसी भी कंपनी का आप देख सकते हैं, ठीक है। खाली इसको आपको ये बोलना है सिलिकॉन सीलेंट चाहिए मुझे आर टी, ठीक है। सो ओके सो मैं इसको भी लगाता हूँ, ठीक है। उसमें आ, ये मैं दो पीस लिया हूँ, देखते हैं कितना यूज़ होता है, और इसको फिर मैं जब लगा लूँगा तो फिर मैं दिखाता हूँ कैसे इसको लगाया, ठीक है। क्योंकि साथ में लगाऊंगा तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा और उसको दिखाने दिखाते दिखाते, because मुझे थोड़ा सा उसको एडजस्ट भी करना पड़ रहा है। आप देख लीजिए कैसा लगा है वो, ठीक है। तो आपको ऐसे ही कुछ जुगाड़ करना होगा, हो सके आपका कटिंग कुछ अलग हो, क्योंकि मेरे मारुति अल्टरनेटर में वो बिल्कुल अलग था, वो एक बॉक्स टाइप का था, ऐसा ही था, बट वो स्क्वायर में था, बट यहाँ पे ये थोड़ा सा कर्व है, ठीक है। तो वो चीज़ आप देख लीजिएगा कि आपकी गाड़ी में कैसा है, और उसी हिसाब से आपको फिर उसको एडजस्ट करना है, ठीक है। बहुत हार्ड नहीं है, आराम से हो जाएगा। सो ओके, ट्राई कीजिए। और अभी मैं इसको चिपकाता हूँ और फिर आपको आगे वीडियो दिखाता हूँ। ओके, सो उसमें लगा दिया हूँ मैं सीलेंट, ठीक है, जो आपको दिखाया था ये वाला। आ, उसको सूखने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो तब तक मैं जो इसका ऊपर वाला कवर है वो सब वॉश कर लूँ और उसके बाद फिर इसको फिट कर दूँगा, ठीक है। सो बस जहाँ जहाँ बॉडी टच कर रहा है वहाँ पे आपको सीलेंट लगा देना है, ठीक है। और इन केस अगर इसको ये निकल भी गया तो मेरे पास लास्ट ऑप्शन है, आ, वहाँ पे एक आपको स्क्रू दिख रहा है, राइट, वो नट बोल्ट वाला, वहाँ पे वहाँ पर भी है और एक लास्ट में भी है, ठीक है। तो अगर ये इन केस कभी निकल जाता है तो फिर मैं इसको उसके मदद से उसको फिर एडजस्ट करूँगा, वहाँ पे लगाऊंगा, ठीक है। अभी तो नहीं, अभी तो देखते हैं इस पर इस पर कितना दिन चलता है, और वैसे चलना चाहिए, चिपक जाएगा थोड़ा देर जब सूख जाएगा तो, ठीक है। ये सेम सीलेंट हम लोग एक्वेरियम में लगाते हैं, तो उसको एटलीस्ट सूखने में ट्वेंटी फोर आवर्स लगता है, तो इसको भी मैं चौबीस घंटे इसको ऐसे ही छोड़ूंगा और उसके बाद देखता हूँ। खैर इसका तो मैं गाड़ी गाड़ी रनिंग में रहेगा, बट जो भी है चूहा का जहाँ जाने का जगह था वो सारा क्लोज हो चुका है। बस और कुछ नहीं है यहाँ पे इस वीडियो पे। आ, तो बस अभी मैं इसको क्लोज़ करूँगा और मैं सारा वॉश कर लूँ, उसके बाद फिर इसको क्लोज़ करता हूँ। चलिए फिर ओके। सो अंधेरा होने वाला है, ठीक है, और जल्दी से मैं इसको कवर करता हूँ वरना फिर बहुत दिक्कत हो जाएगा। तो ये लग चुका है मेरा जाली, ठीक है, ये सिलिकॉन वाला ऑलमोस्ट सूख गया है, थोड़ा सा और सूखेगा तो ये फिर हार्ड हो जाएगा, ठीक है। ये लग चुका है। अब मैं इसको चला कवर करना, इसको भी मैं धो दिया हूँ। सो अगर आप चाहें तो इस पाइप वगैरह को क्लीन कर सकते हैं अंदर से, ऐसा कुछ होता नहीं है, बट फिर भी एक बार चेक कर लीजिएगा तो अच्छा रहेगा। तो अब मैं इसको लगा रहा हूँ, तो लगाने के बाद फिर वीडियो दिखाता हूँ। तो गाइज हो गया है इंस्टॉलेशन कंप्लीट, सब कुछ लगा दिया हूँ, वाइपर लग चुका है। ओके, इसको मैं खोल दूँ, दिखा देता हूँ। ये देखिए, और सारा कुछ अपनी जगह पर, ठीक है, नेट इंस्टॉल है। अब मैं वाइपर टेस्ट कर लूँ कि ठीक से काम कर रहा है कि नहीं। सो, सब कुछ कंप्लीट है। तो वीडियो मैं यहीं पे स्टॉप करूँगा। अब वाइपर टेस्ट करने जा रहा हूँ। ओके, सो सारा कुछ इंस्टॉल। ओके, सो सब कुछ काम कर रहा है। सो वीडियो को यहीं पे मैं ख़त्म कर रहा हूँ। Do like subscribe my channel और कमेंट कीजिए अगर कोई दिक्कत है तो, और बस ऐसे ही लाइक करते रहिए और मेरे पहले वाले वीडियो को ज़रूर देखिए। अगर कुछ भी डाउट है तो ज़रूर मुझे कमेंट कीजिए, मुझे इंस्टा पे कर सकते हैं और इंस्टा का आईडी मेरे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। मेरे पहले वाले वीडियो का जितनी भी लिंक है सभी मुझे डिस्क्रिप्शन में आपको दिख जाएगा, ठीक है। और बस और तो कुछ बोलना नहीं है। और बहुत जल्द और भी वीडियोस आने वाले हैं। सो अभी मैं अपने नेटिव जा रहा हूँ जो कि झारखंड है, ठीक है। मैं अपनी नेटिव जा रहा हूँ, तो वहाँ पे देखता हूँ मैं और क्या, ये गाड़ी जा नहीं रहा है, ठीक है। तो वहाँ मेरा अल्टो है, तो अगर उसमें कुछ रहा ऐसा कुछ तो ज़रूर मैं आपको दिखाऊंगा वीडियोस के थ्रू। और अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। चलिए बाय बाय।